हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है how to automatically post to Facebook from WordPress. तो दोस्तों आज की वीडियो में बताने जा रहा हूं कि आप जैसे ही कोई वर्डप्रेस पोस्ट पब्लिश करते हैं तो उसे कैसे ऑटोमेटिकली हम Facebook पेज पे पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को आप एंड तक फॉलो करना मेरे साथ साथ, और मैं आपको step by step complete process बताऊंगा। एक बार आपको ये काम करना है और उसके बाद लाइफ टाइम आपके जितने भी वर्डप्रेस पोस्ट होंगे वो डायरेक्टली Facebook पेज पे पोस्ट होते रहेंगे। और गाइस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वेब होस्टिंग का Discount Link भी प्रोवाइड करवा रहा हूं, जिसके थ्रू जाके परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 75% का डिस्काउंट, जिसमें 65% का जो डिस्काउंट आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है, तो एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। और जो गाइस लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब मैं कोई वीडियो अपलोड नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और यहाँ पर मैंने तीन चीजें ओपन करके रखी हुई, आपको भी ये काम करते वक्त तीन चीजों को ओपन करके रखना है। आप मेरे साथ साथ फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। एक तो अपना Facebook पेज, ठीक है, यानी कि अपना Facebook अकाउंट से लॉगिन करके आपको अपना Facebook पेज ओपन करके रखना है, जिसके साथ आपको कनेक्ट करना है अपने वर्डप्रेस को। और दूसरा अपना वर्डप्रेस अकाउंट, यानी कि अपना जो वेब, जो अपनी वेबसाइट है उसका एडमिन आपको लॉगिन करके रखना है, यानी कि वर्डप्रेस एडमिन आपको लॉगिन करके रखना होगा। और तीसरी वेबसाइट जो है वो है एक थर्ड पार्टी वेबसाइट, ठीक है, जिसका नाम है Pabbly, ठीक है। अब यहां पे सबसे पहले बता दूं कि अगर आप एक ब्लॉग या फिर एक बिजनेस वेबसाइट कुछ भी अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं एक वेबसाइट, तो उसके लिए एक बहुत ही बढ़िया होस्टिंग बताने जा रहा हूं, यानी कि वर्डप्रेस होस्टिंग बताने जा रहा हूं। और साथ में एक बढ़िया सा ऑफर भी है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक Discount Link मिलेगा, उसके थ्रू जाके अगर आप वेब होस्टिंग परचेस करते हैं तो आपको मिलेगा टोटल 75% का डिस्काउंट, जिसमें 65% का डिस्काउंट कंपनी देती है और एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलता है। तो गाइस लिंक डिस्क्रिप्शन में आप अपना वेबसाइट जो है आज ही बना सकते हैं यहां से होस्टिंग परचेस करके, जिसमें आपको मिलेगा फ्री डोमेन और क्लाउडफ्लेयर सीडीएन और बहुत सारे और भी फीचर्स जो कि आपको वेबसाइट ओपन करने में पता चल जाएंगे, ठीक है। अब हमें सबसे पहला जो काम करना है वो ये है कि ये जो थर्ड पार्टी वेबसाइट है, ठीक है, ये बहुत ही कमाल की वेबसाइट है। इसका भी मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसके थ्रू जाके आप फ्री अकाउंट भी बना सकते हो और आपको जो है उस लिंक के थ्रू अगर आप प्रीमियम अकाउंट लेना चाहते हो तो आपको जो है डिस्काउंट भी मिल जाएंगे। लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं ऑफर्स वगैरह हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम जो है हमारा ट्यूटोरियल शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले हम क्या करना है, साइन अप फ्री पे क्लिक करना है। आप उस लिंक पे क्लिक करो, इस वेबसाइट पे आ जाओगे, फिर आपको फ्री में इसको साइन अप कर लेना है, ठीक है। अब साइन अप करने के लिए हम या तो जीमेल का यूज कर सकते हैं या फिर जो है मैनुअली इन चीजों को साइन अप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आ, कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर जो है हम पासवर्ड भी एंटर कर देंगे, आपको अपना पासवर्ड सेट करना है और आप चाहो तो यहाँ पे जीमेल से भी कर सकते थे, ठीक है, लेकिन मैं अपना खुद का पासवर्ड यहाँ पे सेट करना चाह रहा हूं और क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर लेंगे। अब हमारे पास एक कंफर्मेशन मेल आएगा हमारे जीमेल पे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वो जीमेल को ओपन कर लेंगे।
यहाँ पे हम देख लेते हैं, ये देखिए Pabbly की तरफ से हमारे पास एक कंफर्मेशन लिंक आ चुका है जो कि हमें कंफर्म करना पड़ेगा, ठीक है। इस पर, इस बटन पर क्लिक कर देंगे और हमारा अकाउंट जो है वो क्रिएट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए हमारा जो अकाउंट है यहाँ पे क्रिएट हो गया है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारा पूरा जो अकाउंट है वो दिखता है। अब यहाँ पर हमारे अकाउंट में हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं नीचे, तो हमारा डिटेल वगैरह सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और ऑल ऐप्स यहाँ पर देख सकते हैं, Pabbly Connect, access now, Pabbly subscription billing, Pabbly email marketing, Pabbly form builder, Pabbly email verification, ठीक है। ये सारे जो एप्लीकेशन है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये रहा हमारा अकाउंट, माई सब्सक्रिप्शन। अगर आप देखोगे यहाँ पे सब्सक्रिप्शन कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि हमारा फ्री अकाउंट है अभी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, Pabbly कनेक्ट पे क्लिक कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हो जो फ्री अकाउंट रहता है उस फ्री अकाउंट के अंदर आप जो है यहाँ पे 100 टास्क आपको फ्री में मिल जाते हैं, ठीक है। आप जो है अगर मान लो कि आप अपने वर्डप्रेस पे 100 पोस्ट डालते हो तो वो 100 के 100 पोस्ट जो है आपके Facebook पेज पे ऑटोमेटिकली पोस्ट हो जाएंगे। उसके ऊपर अगर आप डालते हैं एक महीने में तो आपको इसका प्रीमियम जो है अकाउंट है वो लेना पड़ेगा, ठीक है। अपग्रेड पे अगर हम जाएंगे तो आपको जो है प्रीमियम और लाइफ टाइम भी अगर आप लेना चाहते हो तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। 249 में आपको लाइफ टाइम मिल जाएगा, ठीक है। 149 में भी मिलता है, डिपेंडिंग ऑन कि आपको कौन सा प्लान परचेज करना है, ठीक है। तो चलिए अब हम इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए जो पहला स्टेप आपको करना है वो है क्रिएट वर्कफ्लो पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप कोई भी वर्कफ्लो आप डाल सकते हो, जैसे कि WordPress टू Pabbly, ठीक है। तो ये चीज हम जो है यहाँ पे कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एक नाम दिया, आप कुछ भी यहाँ पर जो है आप सेट कर सकते हो। क्रिएट पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर दो स्टेप्स होते हैं, इन चीजों को आपको समझना है। पहला स्टेप की क्या होने पर इसको एक्टिवेट करना है, ट्रिगर करना है, ठीक है। और ट्रिगर करने के बाद क्या एक्शन लेना चाहिए, ठीक है। यानी कि जैसे ही यहां पर हमें सेट करना है कि जैसे ही हम वर्डप्रेस पे कोई पोस्ट डालें ये एक्शन ट्रिगर होना चाहिए, और ट्रिगर होने के बाद क्या होना चाहिए कि हमारे Facebook पेज के अंदर वो blog as it is post होना चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों चीजें हमें सेट करना है। अब सेट करने के लिए सबसे पहला काम हमें क्या करना है, यहां पर ये जो पहला स्टेप है इसको करना। सेकंड स्टेप को एक बार के लिए हम भूल जाते हैं, ठीक है। सेकंड स्टेप बाद में करना है, पहले हमें इस चीज को करना है, ठीक है। तो चलिए अब यहां पर हम टाइप कर लेंगे वर्डप्रेस, ठीक है। तो वर्डप्रेस पर क्लिक कर लिया। अब यहां पर हमें ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करना है, क्या करने पर। अब यहां से न्यू कमेंट्स है, new post publish, post deleted, post trash, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। हमें क्या चाहिए, न्यू पोस्ट पब्लिश। जैसे ही कोई पोस्ट हम पब्लिश करें तो ये ट्रिगर होना चाहिए, ठीक है। तो हमने उसको सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो ये काम हमने इतना कर दिया है। अब हमें क्या करना है, देखो वेबहुक यूआरएल, ये जो चीज है हमें यहाँ पर एक पूरा सेटअप करना पड़ेगा। ये जो स्टेप्स हमें दिए गए इन स्टेप्स को हमें फॉलो करते हुए चीजों को आगे सेटअप करना है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, इस वेब हुक यूआरएल को कॉपी कर लेना है। ये जो बटन है इस पर क्लिक कर देंगे और ये यूआरएल जो है वो कॉपी हो जाएगा। ठीक है, अब हमको एक प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है डब्ल्यूपी वेब हुक्स। तो हम जाएंगे हमारे वर्डप्रेस एडमिन बोर्ड में और यहां पर क्या करेंगे, हम एक प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे, प्लगइन्स और ऐड न्यू पे क्लिक कर लेंगे। ठीक है, और यहां पर आके आपको क्या करना है, इस जगह पे क्लिक करना है और यहां पर आपको लिखना है डब्ल्यूपी वेब हुक्स। ठीक है, तो हमने यहां पे लिख दिया है और आप देख सकते हो ये रहा डब्ल्यूपी वेब हुक्स। दस हजार से ज्यादा लोगों ने इसको इंस्टॉल किया हुआ है। ठीक है, और ये है आयरोनिकस नाम से कंपनी है, उस कंपनी ने इसको बनाया है। ठीक है, हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे और एक्टिवेट पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो सबसे पहले एक बार इसको इंस्टॉल होने देते हैं। अब हम इसको एक्टिवेट कर लेंगे। गाइस, अगर आपने कभी जैपियर का नाम सुना होगा, जैपियर भी यही काम करता है, लेकिन ये जैपियर से थोड़ा सा बेटर है और सस्ता भी है। ठीक है, इसको यहाँ इसको यूज करना ज्यादा इजी है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर कर दिया है इंस्टॉल डब्ल्यूपी वेब हुक्स को। अब हम क्या करेंगे, वापस जाएंगे Pabbly कनेक्ट में और यहाँ पर आप देख सकते हो आ, अगला स्टेप जो करना है, हमें इंस्टॉल एक्टिवेट कर, कर चुके हैं हम। Navigate to left side bar, settings, WP hooks और सेंड डाटा हमें जाना है। अब हमें क्या करना है, हमारे एडमिन में जाएंगे और सेटिंग्स पे जाएंगे और यहाँ पर डब्ल्यूपी हुक्स का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर आपको सेंड डाटा का ये मिल जाता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। ठीक है, यहां तक हमने कर दिया है। अब हम फिर से जाएंगे, नेक्स्ट स्टेप क्या करना है हमको, select post created from the left side bar. ठीक है, तो चल ले, चल ले, कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे और यहाँ पर हम आते हैं पोस्ट क्रिएटेड कहाँ पर है यहाँ पे, और नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे होना चाहिए पोस्ट क्रिएटेड, इसी पे हमें क्लिक करना है। तो ये रहा पोस्ट क्रिएटेड और हम यहाँ पे चले जाएंगे, पोस्ट क्रिएटेड पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप देख लेंगे, click on the add webhook URL. ठीक है, चलिए वो भी कर लेते हैं हम। यहाँ पर आ गए, ऐड वेबहुक यूआरएल पे क्लिक कर दिया है। अब हमें यहाँ पर इसे कुछ भी नाम देना है। ठीक है, कोई भी हम नाम दे देंगे, फॉर एग्जांपल Pabbly WordPress. ठीक है, और यहाँ पर हम बीच में हाइफन दे सकते हैं, ये हम कट कर, एक बार कट कर देते हैं, आपको इसमें स्पेस नहीं देना है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने इसको नाम दे दिया। अब हमें उस यूआरएल को यहां पर पेस्ट करना है जो हमने यहां से कॉपी किया था। हम एक बार फिर से कॉपी कर लेंगे इसको। ठीक है, कॉपी हो गया है। अब हम यहां आ जाएंगे और इधर हम इसको पेस्ट कर देंगे। ठीक है, पेस्ट कर दिया, ऐड फॉर पोस्ट क्रिएट, इस पे हमें क्लिक कर देना है। ठीक है, हमने इस पे क्लिक कर दिया है। तो ये देखिए यहां पर ये चीज जो है ऐड हो गया है। अब हम वापस चलते हैं यहाँ पे, अगला क्या करना है हमें, ये हमने कर दिया एंटर वेबहुक नेम और वेबहुक यूआरएल भी एंटर कर दिया, add for post create button ये भी हमने क्लिक कर लिया है। अब ये बोल रहा है click on the setting link next to the added trigger URL, ठीक है, click on the setting link next to the added trigger URL, ठीक है, यानी कि हमें यहां आना है और इस पे क्लिक करना है और यहां पर सेटिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप वो क्या बोल रहा है, select post from the trigger on selected post type setting, ठीक है, trigger on selected post types, इसके अंदर हमें पोस्ट को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलिए कर लेते हैं। ये रहा trigger on selected post types और इसमें हम पोस्ट को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अगला क्या है, trigger on initial post status change, इसके अंदर हमें पब्लिश्ड को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, तो ये भी कर लेंगे। यहां आ जाते हैं trigger on initial post status change, इसके अंदर हमको पब्लिश को सेलेक्ट कर देना है। आगे क्या है, click on save settings button. अब हम नीचे आ जाएंगे और सबसे लास्ट में सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे और हमें कुछ भी नहीं करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या ये सारी चीजें हमें हर बार करना पड़ेगा? नहीं गाइज, ये सिर्फ वन टाइम प्रोसेस है, आपको सिर्फ एक बार करना है और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो हम अब इसको क्लोज कर देते हैं, हमने इसको सेव कर लिया है, ठीक है, एक बार और सेव पर क्लिक कर दिया, अब हम इसको क्लोज कर देते हैं। तो अब आप यहां पर देख सकते हो Pabbly कनेक्ट में वेटिंग फॉर वेबहुक रेस्पॉन्स, ठीक है, ये आ रहा है। अब ये किस चीज का वेट कर रहा है? ये वेट कर रहा है कि कब हम एक पोस्ट डालेंगे हमारे ब्लॉग में और इसको पता चलेगा, ये उसको ट्रिगर करेगा। तो चले चल हम कर लेते हैं, एक पोस्ट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो चलिए हम इसके लिए जाएंगे हम पोस्ट में और ऐड न्यू पे क्लिक कर लेते हैं और यहां पर हम डाल देंगे best cheap web hosting for WordPress websites, ठीक है। अब हम यहां पर जो है हमारी ये हमारा पोस्ट का टाइटल हो गया है और यहां पर हम लिख देंगे एक कोई भी हम कंटेंट यहां पर लिख देंगे। फॉर एग्जांपल यहां हम डाल देंगे Bluehost is one of the best cheap web hosting websites that provide best WordPress functionalities, ठीक है। तो हमने ये चीज यहाँ पे कर ली है। तो अब क्या करना है हमें, ये हमने एक आर्टिकल भी लिख दिया छोटा सा, ठीक है। ये अभी हम क्या है कि इसको डेमो आर्टिकल है, लंबा नहीं लिख सकता। तो अभी हमने ये चीज इतना कर लिया है। अगर आप Bluehost परचेस करना चाहते हैं, जिसका उसी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा रहा हूं, आपको 75% का डिस्काउंट मिलेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको पब्लिश पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। पब्लिश पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे ये जैसे ही पब्लिश हो जाता है हम यहां आ जाएंगे और ये देखिए जो वेट कर रहा था वो खत्म हो गया है। अब यहां पर आप देख सकते हो हमारा पोस्ट यहाँ पे आ गया है, ठीक है। टैक्सोनॉमीज और ये सारे वैल्यूज आ चुके हैं। अब हम यहाँ देखेंगे हमारे पोस्ट का टाइटल, ये देखिए पोस्ट का टाइटल अब यहाँ पे ये दिख रहा है, ठीक है। और ये कंप्लीट जो हमारा पोस्ट है यहाँ पे आ गया। तो हमने फर्स्ट स्टेप को कंप्लीट कर लिया है कि हम जब भी कोई पोस्ट डालेंगे इतना तो कंप्लीट हो ही जाएगा। अब इसके बाद जब ये चीज हो जाती है, ट्रिगर हो जाता है, नेक्स्ट स्टेप क्या करवाना है हमें Pabbly से? Pabbly से हम ये करवाना है कि हमारा जो पोस्ट है वो Facebook पेज जो है हमारा, जो कि है ब्लॉगिंग डुओज, ये हमारा Facebook पेज है, इस पर Automatically Post हो जाना चाहिए। तो हम इसको ओपन कर लेंगे। अब हमें फिर से यहां पर भी सर्च करना है, यहां पर हम सर्च करेंगे Facebook, और Facebook में हमें यहां पर सेलेक्ट करना है Facebook पेजेस, ठीक है। हमने क्लिक कर लिया। अब आपको ध्यान रखना है कि आपका जो Facebook अकाउंट है यहाँ पर इसी टैब में लॉगिन होना चाहिए, ठीक है, इसलिए मैंने कहा था यहाँ पर आपको लॉगिन रखना है। अब यहाँ पर हमें इवेंट को ढूंढना है यहाँ पर, ठीक है, कैसा इवेंट हमें चाहिए, क्या चाहिए हमें यहाँ पर डिलीट करना चाहिए पोस्ट की, create page video post, create page post, create page photo post, image post, नहीं, हमें यहाँ पर चाहिए क्रिएट पेज पोस्ट, ठीक है। हमने इस पर क्लिक कर दिया है। अब कनेक्ट पे हमें क्लिक करना है। अगर आपका लॉगिन नहीं रहेगा यहाँ पे तो आपको लॉगिन मांगेगा। अब क्योंकि मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है तो यहाँ पर डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर लूंगा और यहाँ पर हमसे पूछ रहा है कि कौन सा पेज चाहिए, ऐड न्यू कनेक्शन, ठीक है, Facebook pages, add new connection है, कनेक्ट विद Facebook पेजेस, यहाँ पर हम क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर हम कोई नाम नहीं देंगे, हम कनेक्ट विद Facebook पेजेस पे हम क्लिक कर लेंगे और हमारा जो Facebook अकाउंट है यहाँ पर लॉगिन है, ठीक है, और ये हमसे पूरे कंटिन्यू एज जो भी हमारा नाम है। अब यहाँ पर जो है हमने पेज को सेलेक्ट कर लेना है, ब्लॉगिंग डुओज, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है, सारी चीजें एक्टिव है और हम डन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब ये चीज हो, हो गया, ओके पे हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो अब ये प्रोसेस जो है यहाँ पर आ गया और ओके डन। तो अब आप देख सकते हो Facebook पेजेस यहाँ आ गया है और हमारा जो पेज नेम है यहाँ पर रिक्वायर्ड था यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। और ये रहा हमारा पेज और कनेक्टेड है, सारी चीजें हमारा बिल्कुल एक्यूरेट यहाँ पे हो गया। अब क्या कर रहा है, यहाँ पर एक मैसेज पूछ रहा है, यहाँ पर सारी चीजें होती है। अब यहाँ पर हम कोई मैसेज डाल सकते हैं। अगर मान लो कि मुझे एक, जब भी मैं एक पोस्ट करूं, मैं चाहता हूं कि ये मैसेज आ जाए, hi this is blogging duos, ठीक है। मैं चाहता हूं कि जब भी कोई पोस्ट मैं वर्डप्रेस पे करूं तब वो पोस्ट जब Facebook पे आए तो वहां पे टाइटल ये होना चाहिए, ठीक है। तो गाइज ये तो एक स्टैटिक टाइटल हो गया कि हर बार आपको यही टाइटल आएगा। तो मैं ये चीज नहीं चाहता, मैं चाहता हूं कि ये डायनामिक हो, मतलब जो भी पोस्ट का टाइटल हो, जैसे कि मान लो कि अभी इस केस में ये वाला टाइटल है तो Facebook पे, पेज पे जो पोस्ट होने वाला है उसका भी टाइटल यही रहना चाहिए, ठीक है। तो हमको इसको खाली रखना है हमें, हालांकि ये रिक्वायर्ड बोल रहा है, हम करेंगे इसको, सेट करेंगे हम इसको, ठीक है। यहाँ पे बाकी पेजेस का भी ऑप्शन हमें मिल सकता है, लेकिन अब देख सकते हैं हमने ये पेज यहाँ पे कनेक्ट हो चुका। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर वर्डप्रेस न्यू पब्लिश इस पर क्लिक करना है अब हमें करना क्या है, यहाँ पर हमें ढूंढना पड़ेगा कि हमें एग्जैक्टली क्या चीज चाहिए, ठीक है, हम वहां पर क्या दिखाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमें टाइटल ढूंढना पड़ेगा सबसे पहले तो, ठीक है। यहाँ पर टाइटल वाला ऑप्शन कहाँ है, ये रहा पोस्ट टाइटल, ये देखिए पोस्ट, पोस्ट टाइटल, ये वाला हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा सेलेक्ट हो चुका है। अब हम नीचे आ जाएंगे, नीचे आने के बाद हमको यहाँ पर क्या दिखाना है, ठीक है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक एचटीएमएल टैग लगा देंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको नेक्स्ट लाइन पे लाइन ब्रेक कर देता है और नेक्स्ट लाइन पे आ गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और जो चीजें ऐड करेंगे, यानी कि हमारा जो पोस्ट का जो कंटेंट है वो हमें यहाँ से ढूंढना पड़ेगा। Web hosting, taxonomy, term, name, filter, description, text नहीं, आ, ये रहा। तो ये चीज जो है हमें पोस्ट कंटेंट ये हमने सेलेक्ट कर लिया। अब हमें ये दिखाना है, ठीक है। आ, ये उल्टा हो गया यहाँ पे, तो हम एक सेकेंड यहाँ पर करना है हमको, फिर से चेक कर लेंगे और हम इस बार वो कंटेंट वाला सेक्शन उठा लेंगे। देखिए तो ये चीज जो है यहाँ पर आ गया। तो अभी फिलहाल के लिए हमें सिर्फ ये दो ही चीजें चाहिए। जब भी हम कोई पोस्ट डालते हैं तो ये दो चीजें हमारे वर्डप्रेस पोस्ट से उठ के हमारे Facebook पेज के पोस्ट पे जाना चाहिए, ठीक है। तो हमने ये चीज कर ली है। तो ये हमारा जो प्रोसेस है ये कंप्लीट हो चुका। अगर हम चाहे तो लिंक भी यहां पर दे सकते हैं, ठीक है। हम इसको आ, सेव पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। लिंक यूआरएल अगर हम देना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा कि वहां पर एक लिंक भी बन जाएगा जिस पे क्लिक करके लोग डायरेक्टली हमारे जो पोस्ट पे आ सकते हैं। तो वो चीज भी हम कर सकते हैं। यहां पर नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे हमें ढूंढना है लिंक यूआरएल और ये, ये वाला हमें लेना है पोस्ट ग्रिड, इसको सेलेक्ट कर लेंगे हम और उसके बाद ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब हम सेव पे क्लिक कर देंगे, ठीक है, ओके। तो ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब हम देखेंगे कि क्या वो पोस्ट हमारे यहां पर शो हो रहा है, ठीक है। जो पोस्ट अभी हमने ये बनाया था ये क्या हमारे यहाँ शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो फिलहाल के लिए वो जो पोस्ट है यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके लिए यहाँ पे आ जाएंगे save and send test request, इस पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब हम देख लेते हैं फिर से रिफ्रेश करके, अगर ये चीज यहां पर नहीं होती है तो हम एक नया पोस्ट डाल के देखेंगे। सो गाइज ये आप देख सकते हो ये हमारा पोस्ट हो चुका है, ठीक है। तो ये चीज जो है हमने कर ली है। ये तो फिलहाल हमने एक बार इस प्रोसेस को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया। अब दोबारा से हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अब हम कोई भी पोस्ट डालेंगे तो सिंपली वो हमारे Pabbly से होते हुए हमारे Facebook पेज पे आ जाएगा। तो चलिए हम एक और पोस्ट क्रिएट कर लेते हैं।
ठीक है, तो चले जाते हैं हम अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे। आप फिर से एक पोस्ट क्रिएट कर लेंगे, ऐड न्यू पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर हम डालेंगे next post, best laptop under rupees fifty thousand. ठीक है, चलो अब यहाँ पर हम डाल देंगे एच पी विक्टस आई फाइव। ठीक है, हमने सिंपली एक कंटेंट यहाँ पर लिख दिया है। अब हम क्या करेंगे, पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। अब डायरेक्टली ये जो पोस्ट है ना हमारे Facebook पेज पे आ जाना चाहिए। ठीक है, विद इन नो टाइम ये आ जाना चाहिए। तो हमने ये पोस्ट यहाँ पर कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये यहाँ जाएँगे Facebook पे और इसको रिफ्रेश करके देख लेंगे। यहाँ पर हमारा पोस्ट आ जाना चाहिए और आप देख सकते हो ये पोस्ट यहाँ पे आ गया है। मैंने कुछ भी नहीं किया Facebook पे, हमने कुछ भी नहीं करा, डायरेक्ट हमने वहाँ पोस्ट किया और यहाँ पर आ चुका है best laptop under rupees fifty thousand और एच पी विक्टस आई फाइव। और ये रहा हमारा लिंक, जो मैंने कहा था कि लास्ट में हम एक लिंक भी डालेंगे और लिंक पे जैसे ही क्लिक करेंगे तब आप पहुँच जाएँगे उस ब्लॉग पोस्ट पर। तो यहाँ से क्या होगा कि आपको कुछ व्यूज और मिल जाएँगे, ठीक है, उस व्यूज के थ्रू आपके एडसेंस में थोड़ी सी रेवेन्यू और ऐड हो जाएगी। ठीक है, और अगर आप कोई एफिलिएट लिंक वगैरह डालते हो अगर अपने वेबसाइट में, तो उस एफिलिएट लिंक के थ्रू सेल्स भी हो सकते हैं। तो ये रहा पूरा हमारा कंप्लीट प्रोसेस। ठीक है, तो चलिए अब हम क्या करेंगे, हमारे डैशबोर्ड में फिर से जाएँगे और यहाँ पर आप देख सकते हो, रिफ्रेश कर लेंगे हम एक बार इसको। तो हमने एक टास्क यूज कर लिया है, हंड्रेड हमें मिलते हैं, एक हमने यूज कर लिया है। अब जो है हमारे पास 99 टास्क है। अब हम 99 पोस्ट और अगर डालते हैं इस महीने में, तो वो 99 के 99 जो है हमारे Facebook पे डायरेक्टली पोस्ट हो जाएँगे। ठीक है, तो ये था कंप्लीट प्रोसेस। और गाइस Pabbly का सिर्फ यही काम नहीं होता है, Pabbly और भी बहुत सारे वर्कफ्लोज बना सकता है। जैसे कि आप चाहो कि आ, जैसे रेजर पे वगैरह है, अगर आप रेजर पे का यूज करके आप चाहते हो कि जब रेजर पे में कोई भी कुछ भी पे करे तो आपकी ईमेल पे आ जाए, ठीक है, तो ईमेल और रेजर पे को आप आपस में कनेक्ट कर सकते हो, है ना। तो ये सब चीजें जो है आप क्रिएट कर सकते हो यहाँ पे। और क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम कुछ भी वर्कफ्लो का नाम दे देंगे एक्स वाई जेड, क्रिएट पे क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे एप्लीकेशंस ऑलरेडी यहाँ पर हमें प्रोवाइड करवा रहा है। ये देखिए, ये सारी चीजें हैं जिनको हम कनेक्ट कर सकते हैं, है ना। वर्डप्रेस को कनेक्ट कर सकते हैं किसी भी चीज से और उसको Facebook से थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स है, इनमें से सभी प्लेटफॉर्म्स को हम एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और हमारे बड़े-बड़े काम को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, सब कुछ ऑटोमेटेड हो जाएगा। मैं यूट्यूब पे कोई वीडियो डालूँगा वो सीधे Facebook पेज पे पब्लिश हो जाएगा, मैं यूट्यूब पे कोई वीडियो डालूँगा वो सीधे मेरे ब्लॉग पे पब्लिश हो जाएगा। ठीक है, कोई भी काम कर सकते हो आप इसके थ्रू, है ना। तो ये गूगल एड्स, गूगल एनालिटिक्स, हर चीज को आपस में लिंक होने का तरीका होता है। ये एक्शन होने पर ये एक्शन होना चाहिए, बस ये इतनी चीज को आपको समझना है और आप चीज कर सकते हो। एक बार जब आपका बिजनेस ग्रो होना शुरू हो जाए तो उसके बाद क्या कर सकते हो कि आप ये लाइफ टाइम जो प्लान है इनको परचेस कर सकते हो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। तो आप देख सकते हो अगर आपको थ्री थाउजेंड एवरी मंथ अगर आपको थ्री थाउज़ेंड चाहिए, यानी कि थ्री थाउज़ेंड टैक्स चाहिए तो आपको जो है लाइफ टाइम प्लान ले लेना है टू फोर्टी नाइन डॉलर का, और आपको जो है यहाँ पर एक अच्छा सॉफ्टवेयर मिलेगा लाइफ टाइम के लिए आप जो है इसका यूज़ कर सकते हो। जैपियर में इसी सेम चीज़ में 2000 टास्क ही मिलते हैं और 600 डॉलर आपको पर ईयर देने पड़ते हैं। ये लाइफ टाइम के लिए आपको 249 है और हर महीने आपको 3000 टास्क जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएँगे, ठीक है। और अगर आप इससे बड़ा टास्क अगर लेना चाहते हो तो वो भी आपके पास ऑप्शन है 6000, 10000, ठीक है। जितना चाहे आप उतने वर्कफ्लोज बना सकते हो, जितना चाहे आप जो है एक दूसरे के साथ कनेक्ट करके अपने बिज़नेस को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हो। आपको एम्प्लॉइज रखने की जरूरत नहीं है जो आपके डाटा एंट्री के काम को करते रहेंगे। आपने एक वीडियो यूट्यूब पे डाला, उसको उठा के वो लोग Facebook पे डालेंगे, नहीं। आप जैसे ही यूट्यूब पे डालोगे उसी सेकंड में वो Facebook पब्लिश हो जाएगा। आप जैसे ही ब्लॉग डालोगे उसी टाइम Facebook पेज पे पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी फंक्शनलिटीज आपको प्रोवाइड करवाता है Pabbly. एक बहुत ही कमाल की वेबसाइट है, आप इसका यूज करो और आपके बिजनेस को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हो। तो गाइस लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्टली जाके प्रीमियम भी परचेस कर सकते हो और आपको फ्री अकाउंट क्रिएट करना है तो फ्री अकाउंट भी मेरे लिंक के थ्रू आप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहे। तो दोस्तों आज वीडियो सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। पसंद वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी लिस्ट में हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।